हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को आप ESIC का ई पहचान कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हो और ये जो ई पहचान कार्ड है इसके आपको किधर ज़रूरत पड़ सकती है वो भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर दीजिए। अभी हमें ESIC का जो ई पहचान कार्ड है वो डाउनलोड करने के लिए हमें क्या करना है, ESIC की जो वेबसाइट है E S I C dot G O dot in, इस वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट का जो लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो इस वेबसाइट पे आना है। वेबसाइट पे आने के बाद देख सकते हो, वेबसाइट पे आने के बाद नीचे बहुत सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। सेकेंड ऑप्शन है इंश्योर पर्सन बेनिफिशरी, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करने के बाद अभी इधर देख सकते हो आपके हिसाब से आपको पहले लैंग्वेज सिलेक्ट करना है, तो मैं इधर इंग्लिश लैंग्वेज सिलेक्ट कर लेता हूँ। अभी इधर इंश्योर पर्सन में यूज़र आईडी में आपका ESIC का जो नंबर है, आईपी नंबर है, वो डालना है और पासवर्ड डालना है। तो अभी हमें पासवर्ड बनाने के लिए पहले हमें ESIC का जो नंबर है वो एक्टिवेट करना पड़ता है। अगर आपने अपने अभी तक एक्टिवेट नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने वीडियो का लिंक दिया हुआ है, आप उसके ऊपर क्लिक करके आपका ESIC का नंबर एक्टिवेट कर सकते हो और पासवर्ड बना सकते हो। अभी इधर यूज़र आईडी में आपको, अ, ESIC number, password डालना है और जो भी कैप्चा है वो कैप्चा इधर डाल के आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करना है। लॉगिन बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे देख सकते हो सक्सेसफुली लॉगिन हो चुका हूँ। लॉगिन होने के बाद अभी इधर बहुत सारा डिटेल्स, आपका पर्सनल डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। अभी हमें E, ESIC का जो ई पहचान कार्ड है वो डाउनलोड करना है। तो इधर इंश्योर पर्सन में नीचे बहुत सारे ऑप्शन हमें देखने को मिल जाएंगे। तो अभी इधर देख सकते हो नीचे व्यू प्रिंट ई पहचान कार्ड, देख रहे हो ऑप्शन ई पहचान कार्ड, इसके ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एम्प्लॉय नेम आपको देखने को मिल जाएगा, एम्प्लॉयर नेम देखने को मिल जाएगा, फिर कंपनी का जो कोड है वो देखने को मिल जाएगा। अभी इधर देख सकते हो व्यू प्रिंट ई पहचान कार्ड, इसी के ऊपर आपको क्लिक करना है और जो भी आपका ई पहचान कार्ड है वो डाउनलोड करना है। देख सकते हो डाउनलोड पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे उसका आपको प्रिंट आउट निकलना है। अभी देख सकते हो कुछ इशू है वेबसाइट का, इसकी वजह से वो डाउनलोड नहीं हो रहा है। जैसे आप, अ, अगेन ट्राई करेंगे तो आपका जो भी ई, अ, ESIC का जो ई पहचान कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। मैं एक बार फिर से इधर व्यू प्रिंट पे क्लिक कर लेता हूँ। इसको आपको डाउनलोड करना है और डाउनलोड करने के बाद इसका प्रिंट आउट निकालना है। प्रिंट आउट निकालने के बाद आपको क्या करना है, एक जो भी आपके ESIC में जो, अ, फैमिली मेंबर ऐड है उन सभी का एक फ़ोटो, फैमिली फ़ोटो निकालना है और आपको आपके कंपनी के पास लेके जाना है। फिर आपको क्या करना है, वो, अ, जो फोटो है फैमिली फ़ोटो वो ई पहचान कार्ड पे लगाना है और उसके बाद आपका कंपनी का स्टैम्प सिग्नेचर उसके ऊपर लेना है। और जब भी आप ESIC hospital में जाएंगे इलाज कराने तभी आपके पास ये ESIC का ई पहचान कार्ड होना बहुत ज़रूरी है। तो आप इसी तरह से आपका ई पहचान कार्ड डाउनलोड कर सकते हो और आप ESIC की हॉस्पिटल में आप इलाज करा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को Subscribe करना। ऐसे वीडियो मैं आपके लिए लेकर आता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।